Students, students, आज हम लोग शुरू करेंगे, class 9th के politics का lesson 6, और यह lesson है democratic right, इस lesson में हम लोग democratic right से संबंधी, बहुत कुछ देखेंगे, समझेंगे, और जानने की कोशिश करेंगे. बच्चों मुकरूप से democratic right, आप इस lesson से संबंधी सुरू से ही बहुत सारे point पड़ रहे हैं, आपका पहला lesson ही सुरू हुआ था, what is democracy, why democracy, तो democratic से ही बहुत कुछ आप सुरू से लेके अन्त तक देख रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ थोड़ा अलग देखेंगे, democratic right, जो होता है, क्या होता है, और democratic right का सत्मुछ लोगों को मिल रहा है, like that, so many other things also, तो पहले आप हम लोग देखेंगे, life without right, right, democratic right without right, क्या होता है, मतलब बिना right के जीवन कैसे होगा, उसको जानने के लिए हम लोग कुछ example देखेंगे, क्या, prison in Gantanmo Bay, Gantanmo Bay एक प्लेस है, इस Gantanmo Bay में prison है, वहाँ कि क्या स्थिति है, काउन है, कैसे control, that everything, उसके बाद हम लोग देखेंगे, Amnesty International, एक NGO है, उसने क्या किया, उसको हम लोग समझोंगे, फिर हम लोग देखेंगे, बच्चों, citizen right in Saudi Arabia, Saudi Arabia में लोगों को किस तरह से क्या अधिकार मिले हैं, क्या सचमुझ democratic बेवस्ता है, और democratic बेवस्ता है, तो भी क्या right मिला है, fundamental right मिला है, कैसे मिला है, so and so, तो सबसे पहले हम लोग क्या समझने चल रहे हैं, सबसे पहले साधारण तरीके से life without right, side में हम इसको आप समझेंगे, life without right, means ऐसा जीवर जिसमें कोई भी अधिकार ना हो, फार एक जामपल आप साधारण तरीके से कह सकते हो, जो इस्तिती ब्रिटिस काल में थी, लेकिन यहां हमको आपको क्या देखना है, क्या खुद का right कुछ हो, किसी और का right कुछ हो, दोनों में कुछ फरक है, यहां आपको ओड़ देने का अधिकार मिल जाता है, डेमोक्रेसी में, लेकिन आप ओड़ देने के बाद भी, क्या सच्मुच, वह सारी चीज प्राप्त करते हैं, जो आपको बताया जाता है, बात समझे यह point की, यहां थोड़ा उस से अलग हट के आप समझेंगे, ऐसा जीवन हो, जहां पर right हो ही न, अधिकार हो ही न, और हो, तो उसे अधिकार न कहा जाए, उसे किसी और के द्वारा दिया गया direction कहा जाए, निर्देश कहा जाए, आदेश कहा जाए, बंधन कहा जा That's everything, बहुत सारी चीजा आप इसमें समझेंगे, तो एक्जामपल के रूप में हम लोग है कि एक्जामपल इसमें देखेंगे, आपके बुक में भी एक इस्टोरी बताई गही है, इस्टोरी क्या है, प्रिजन इंदा गेंटेनो बोई, गेंटेनो बोई, यह क्या है, एक अ एक जेल है, जो जेल की मुकरूप से युएस के कंट्रोल में, युएस की नेवी ने उसको कंट्रोल किया, उस पूरे पिंजन प्रिजन जेल को नेवी की कंट्रोल में है, तो क्या होता है, वहाँ पे बहुत सारे देश की लोगों को लगभक standard verse 5 लोगों को, क्या किया गया है, अलग-अलग अस्थानों से उठा लिया गया है, उठा मेंस उनको अरेस्ट कर लिया गया है, और अरेस्ट करके लाके उस जेल में ठूश दिया गया है, बंद कर दिया गया है चारो तरफ से, जेल, जेल थो गई न, जेल में ऐसा तो है नहीं कि बैठा के होटल की तरह भाई लीजिए लास्ता पानी करिया ऐसा कुछ ब्योस्ता तो है नहीं जेल तो जेल होगी ना तो उसमें किस ने क्या किया? US ने US ने मुख के रूप से किस लिए किया? US ने इस लिए किया क्या भी उनके निव यार्क में जो वर्ट रेट पे हमला हुआ था? कब हुआ था? कब हुआ था भाई? अब लोग जी के सम्बंदी भी कुछ उवर्क रखेंगे 11 सिप्तमबर 2001 हाँ सही कह रहा हुआ तो बच्चो जो वर्ट रेट पे हमला हुआ था मुख करूप से ब्योस्था ने, US ने क्या माना गिए सारे निश्चित लोग जो हैं उसमें दोसी थे, यही लोग जो हैं उसके रिजन थे, यह लोग हमले के उत्तरदाई थे इनको जिम्मेदार के रूप में क्या किया गया उनको पकाला, उठाला, अरेश्ट करके उसी जेल में डाल दो और लाने के बाद किसी भी तरह का कोई ट्राइल नहीं कोई पूश्टास नहीं, कोई पेशी नहीं, कोई मुकदमा नहीं डारेक इंटरदा जेल उस जेल में डाल दीजे, जेल में डालने के बाद भी कुछ लोगों के साथ तो ऐसा भी होता था कि डालने के बाद धीरे धीरे समय भी इत्ता जाता कहीं कहीं से कोई सिस्टम ऐसा बनता, उनकी अपनी प्रक्रिया जाज करती, उनको लगता कि निस्पक्च है, anyway कोई बात नहीं, निस्पक्च है तो है, उसी में सड़ने दो, वही क्या है यह, राइट आपका कहा है, हमाँ बात क्या कर रहे हैं, डेमोक्रेटिक राइट, क्या ऐसे लोगों को आप कह सकते हैं कि उनको किसी भी तरह का डेमोक्रेटिक राइट या कोई भी राइट मिल रहा है, उनके परिवार के लोगों को जानकारी ही नहीं, कब कहां ले गया, उस देश की सरकार को नहीं पता, काफी दिन तक यह परिस्थितियां ऐसे ही चलती रहे, उनके बच्चों को नहीं मालूम हमारे पिता कहां चले गया है, उस ही में एक था एक बच्चा अनस नाम का था, जो उस समय यूज के प्रेसिडेंट टोनी बलेर थे, उनको एक लेटर लिखता है, कि माई फादर है इस लाइस त्री येर्स येर्स यूज यूज, माई फाद गेंटेनमो बॉय की जेल में उनको क्या किया है, डाल दिया है, जिसका कोई हमारे पास जानकारी नहीं है, किस लिए दोसिय है, क्या कुछ मालूम नहीं, और उनको छोड़ दीजिए, तीन साल से हम लोग ऐसे नहीं है, बच्चा बड़ा भावफों के लेटर लिखता है, कि अपने बच्चों के साथ भार मनाते हैं, फेस्टिबल मनाते हैं, हम लोग तो अपने पापा से, so many times we are, दूर है, उनसे अवे हैं, तो मिन से कहा है उनका राए, कोई राइट मिला है, इस तरह की परिस्थितियां होती है, तो क्या हुआ इस तरह, आप अगला पॉइंट दे लोगों के अधिकार से, राइट से, उत्तरदायत से, जिम्मेदारी से संबंदी कारे करता था, तो अनस्टि इंटरनेशनल एंजियो क्या करता है, इस प्रिजिन से संबंदी, जाजबर्दाल करता है, वहां के कईदियों से मिलता है, जाज़ता है, पढ़कता है, समझता है और डिसीजन निकालता घरे भाई ये तो बढ़ा अन्या हो रहा है लोगों को दूर दूर से कई प्लेशों से इस तरह से लाया गया है इस तरह जिनमेदार लोगों को बताया गया है कि वाइट रेट सेंटर के हमले के दोसी है जब की वास्त्रिक्ता बिलकुल डिफरेंट थे से उसके बाद वा यूएस वियोस्त्ता से कहता निकाल आप बदल यह क्या है इस तरह कैसे किये गया लियूक आप यूजिसस्ट्रे से लाइट किस तरह से सब्ल्राइट से फंडामेंटल लाइट किस तरह से प्यूपल ऑप आप कहा क्या देख रहे हैं तो बच्छो या सिस्टम बिश टोके बहुत सारे देशों में बहुत सारे प्लेसव इस तरह की इवेंट्स दीक रहे हैं इस तरह घंट नाए चाहि है कि राइट आपको कहां कितना मिल रहा है कहां आपके राइट हो रहे हैं अब एक और एक जामपल हम आप देखेंगे इसमें बिल्कुल इसी तरह से किस तरह से लोगों को राइट मिलता है किस तरह से लोगों को राइट छीन लिया जाता है किस तरह से लोग सांत बैठे रहत तो मोनार्व सिस्टेम क्या है? हरीडिट्री सिस्टेम, हरीडिट्री मतलब यह हुगा है, कि अगर वहां कोई निजाम या राजा जिसको आप कह सकते हैं, बनता है, तो उसका बेटा ही जो होगा, दुबार राजा बनेगा, आप यहां क्या होगा, अगर मालीजे कोई एक पीम जला देंगे, पेट्रोल पंप आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, आग लगा यहां बहुत एक्स्प्लाइटेशन सुरू हो जाएगा, क्या? क्योंकि व्योस्था ही ऐसी यहां कि अलग है, तो क्या हुआ साउदी एरभिया में? यह होता है कि लगतार राजा ही हसन कर करेगा, और उसका भेटा फिर उसके बास सवसन करेगा, जिस तरह की व्योस्था चाहेगा, जैसा कानून चाहेगा, जैसा नियम चाहेगा, वैसा बनाएगा, उसी तरह से जनता की उपर लगाएगा, लगाएगा कानून थोपेगा, जनता को उस कानून में बाधेगा, और क ने वाले सारे लोगू है जो अन्य धर्म से संबंदिये होँ भी वही धर्म पालन करें और मैं से स्सक्तुर जो उस्माना से अलगें सेपरेगें अपना करना चाहता है तो उसको यह करना पढ़ेगा खुले ओप स्प्रिकativa ₹ प्रचार प्रशार प्रफोगेशन या इस तरह कोई एक्टिविटीज नहीं कर सकता तो क्या बेवस्ता है साउदी अरभियन आप क्या बात करते हो राइट वहाँ है वहाँ व्यक्तिको डिमोक्रेटिक राइट है या नहीं है किस तरह का है या आपके सम्वार महिलाओ आप बात करते हैं जरा वहाँ तोड़ा क्या है बिल्कुल डिफरेंट है अब आपको ओफीलिंग आ रही है आज आएगी अगर आप पढ़े होंगे इंडियन system in time of the greatest अब ध्यां से सुनिए वहाँ क्या है महिलाओं के बारे महिलाओं को अधिकार तो पुरुसों के अधिकार के मुकाबले half दिया गया है क्या है हाफ मतलब यहाँ मुखरूप से जैसे आप यहां क्या है one oat equal to one value हर ब्यक्तिके oat की value समान है और चाहे male हो फिमेल हो किसी भी धर्म काओ किसी भी कास्ट काओ लेकिन वहाँ क्या है वहाँ एक male के प्रमुखराइट और अधिकार जो है वो दो फिमेल के बराबर है जो अधिकार दो फिमेल को मिला है वो एक male को मिला है equality समानता की बात आप करेंगे कैसा समानता भाई वहाँ पे equal to woman equal to one man equality what is means of equality यह कहा की बात है साओधी अवरभिया तो right democratic right आप देखें चर्चा करिए आप यह आपको होगे गरे भाई हो तो क्या है मोनार्ग व्योस्ता वहां राजा जैसे चाहे वा हां बिल्कुल आप सही कह रहे हैं राजा जैसे चाहे वह इसे करें लेकिन कुछ प्लेस ऐसे भी तो हैं जहां पर democratic system है उसके बाद भी आपको लगे गर रहे अगले वीडियो आप से बच्चों कि किस तरह से क्या प्लेस है वहाँ पर democratic system होने के बाद भी क्या चल रहा है तो इस वीडियो में हम लोग ने इन पॉइंट पर चर्चा कि आग जैसे राइट अगर हम लोग को न मिले तो जीवन क्या होगा और गेंटे नोगे में जो प्रिजयना वहाँ के लोगों को क्या अधिकार था क्या राइट था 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 कि नहाँ था नहीं था अमनेश्टि इंटरनेशनल ने किस तरह का खुलासा किया लोगों को किस तरह से थोड़ा लोगों के इंटरनेशनल सहयोग से कहीं कुछने कुछ चूट या वहाँ से चूटने की सुभधा मिले और आपने अभी देखा Saudi Arabia के बारे में, वहाँ लोगों को अधिकार क्या है, कैसा है, क्या राइठ है, क्या है, that everything, so students, take care, why students, we sure will be in other videos, so thank you very much, ala afiyah.